हाय दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों आज हम बात करेंगे श्री कृष्ण विदेशों में ज़्यादा लोकप्रिय क्यों हैं भगवान श्री राम से। भगवान के अवतार श्री कृष्ण भी है और श्री राम भी है, लेकिन श्री कृष्ण विदेशों में ज़्यादा पूजे जाते हैं श्री राम से। आप अपने इंडिया में भी बहुत सारे विदेशी आते हैं, आप उनके मुख से अधिकतर सुन लेंगे। जैसे अगर आप हरिद्वार वगैरह कहीं पे जाते हैं, बहुत सारे विदेशी होते हैं वहाँ पे, वो हरे रामा हरे कृष्ण हरे रामा हरे कृष्ण के गीत गाते हुए आप उनको सुन लेंगे। तो इसके बारे में मैंने बहुत ही गहन अध्ययन किया है। मैंने कहा किस कारण से श्री कृष्ण विदेशों में ज़्यादा लोकप्रिय है। इसके महत्वपूर्ण तीन कारण निकल के आए हैं। पहला कारण है गीता। गीता अपने यहाँ के जितने भी संत हुए हैं, अधिकतर संत विदेशों में जाके गीता का ही प्रचार किया है, गीता के ऊपर ही प्रवचन दिए हैं। गीता कहने और समझने में बहुत ही सरल है और इसका कोई समय भी नहीं लगता है। और रामायण में कहने और समझने में समय लगता है। और इसके बारे में बहुत सारे बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज विदेशों की, जैसे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी हो गई, कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी हो गई, लंदन यूनिवर्सिटी हो गई, अपने इंडिया के IIM हो गए, IITs हो गए, वहाँ पे भी गीता के मैनेजमेंट कोर्स कराए जाते हैं। गीता के अलग अलग चैप्टर उन विद्यार्थियों को पढ़ाए जाते हैं। आज के टाइम में गीता बहुत ही प्रासंगिक है। गीता से पढ़ के कैसे मैनेजमेंट किया जा सकता है, कैसे मुसीबतों से पार किया जाता है, उसके बारे में बताया जाता है। तो विदेशों को जब गीता का इतना प्रचार होता है तो स्वाभाविक है, गीता किसने कही है, गीता श्री कृष्ण ने कही है, तो वो ऑटोमेटिक श्री कृष्ण के दीवाने हो जाते हैं। सेकंड है इस्कॉन। इस्कॉन श्री कृष्ण का सबसे बड़ा जन आंदोलन है। विदेशों में आपने देख लिया होगा, बड़े बड़े London, New York, Mexico, Berlin, बड़ी बड़ी सिटियों में इस्कॉन के श्री कृष्ण के मंदिर हैं। वहां पे आपको बहुत सारे विदेशी भक्त इस मंत्र को बजते हुए आप उनको सुन लेंगे। यहां तक कि अपने इंडिया में भी आपने विदेशों के विदेशी जो लोग आते हैं उनके मुंह से सुना होगा, वो सिर्फ एक ही मंत्र बजते रहते हैं, हरे रामा हरे रामा रामा राम हरे हरे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे। सबके मुंह से यही भजन बोलते रहते हैं। अपने वृंदावन में श्री कृष्ण का सबसे बड़ा सुंदर और भव्य मंदिर है इस्कॉन का, तो इसका एक यह भी एक सबसे बड़ा कारण है। और अपने इंडिया में भी बड़ी बड़ी सिटियों में, दिल्ली, अहमदाबाद, इधर यूपी, लखनऊ, सभी जगह इस्कॉन के श्री कृष्ण के बड़े बड़े मंदिर बने हुए हैं।
थर्ड कारण है shree krishna का व्यक्तित्व। shree krishna का व्यक्तित्व ही दोस्तों ऐसा है जो लोगों को पसंद आता है। लोगों को उनका व्यक्तित्व वो अपने जीवन में उतारने की कोशिश करते हैं। वो आज के जमाने के लोग श्री राम जैसा त्याग पसंद नहीं करते। श्री राम जी ने तो बहुत ही त्याग किया था, अपने माँ बाप का त्याग किया था, अपनी पत्नी का त्याग किया था, अपने बच्चों का त्याग किया था। बहुत ही उन्होंने उन्होंने इस धरती पर जन्म लिया था तो उन्होंने एक मर्यादा पुरुषोत्तम की एक भूमिका निभाई थी। तो आज के टाइम के लोग ये पसंद नहीं करते। आज के टाइम के लोग तो सिर्फ shree krishna को पसंद करते हैं। वो श्री राम की एक सीमाएं थी, shree krishna की कोई सीमाएं नहीं, वो अपार है और अपरंपार है। तो इस कारण के अभी प्रेजेंट टाइम के लोग shree krishna को ज्यादा पसंद करते हैं। तो ये तीन कारण महत्वपूर्ण है जो मैंने आज आपको बताए हैं। इसी के साथ आज यही दोस्तों, नमस्कार।